क्या माधुर दिक्षित का रिष्टा सुरेश वाडकर के पास गया था? सुरेश वाडकर असी के दर्शक में बहुत नामचीन सिंगर थे वही माधुर दिक्षित उनकी पहली फिल्म अबोध हाई थी और वो फिल्म भी फ्लॉप हो गई ऐसे में माधुरी के घरवालों ने जो है कहा जाता है कि उनकी शादी करने का सोचा और उन्होंने अपने मराथी फैमिली सुरेश वाडकर के हाँ उनका रिष्टा भेजा लेकिन इसकी सच्चाई क्या है इसका खुलासा हाले में सुरेश वाडकर ने किया अक्सर ये कहा जाता है कि लाखो करोडों दिलों पर राच करने वाली माधुरी करिश्टा मशूर सेंगर सुरेश वाडकर के घर भीजा गया था सुरेश असी के दशक में बहुत बिजी सिंगर हुआ करते थे उन्होंने बॉलूर और माराठी फिल्मों में तो अपनी अवास का जादू बिखेरा था माधुरी एक महराश्ट्रिन फामली से आती है उनके पेरेंस जाते थे कि माधुरी की एक अच्छे मराठी परिवार में शादी हो जाए और वो घर परिवार में बिजी हो जाए 1984 में जब माधुरी के पहली फिल्म अबोध रिलीज होई थी तब ही उनके माता पिता उन्हें शादी कर सेटल करने के सोचने लगे माधुरी भी इसके लिए मान गई क्योंकि उनकी पहली फिल्म खास कमाल नहीं कर सकी माधुरी के माता पिता ने उनके लिए लड़के देखने शुरू किये और फिर ऐसे में माधुरी की शादी का रिष्टा भेज़ा गया सिंगर सुरेश वाडिकर के पास लेकिन माधुरी के पिता को मायूस होकर ही लोटना पड़ा था क्योंकि माधुरी से उम्र में 12 साल बड़े सुरेश ने माधुरी की तस्वीर देख उने रिजेक्ट कर दिया था उनका कहना था कि वो बहुत जादा पतली है इस घटना ने माधुरी के दिल को तोड़ कर रख दिया था वैसे खुद माधुरी भी एक इंटर्व्यू में कह चुकी है कि शरुवाती दोर में वो हद से जादा पतली थी लेकिन आज हम आपको पता रहे हैं इस वाइरल खबर के सच्चाई कुछ दिन पहले ही सुरेश वाड़कर ने एक इंटर्व्यू दिया था और इस पूरी कहानी को जटला दिया था उन्होंने इंटर्व्यू में कहा ऐसा है ना किसी दिन माधुरी दिक्षित मुझे रास्ते में गहर कर दो ज़ापड मारने वाली है क्योंकि उस खबर की कहानी में सच्चाई क्या है उसको बिना जाने ऐसी खबर उड़ा देना बेतुकी बात है अगर उन जैसी खुबसूरत लड़की का रष्टा मेरे लिए आता तो मैं सपने में भी मना नहीं करता माधुरी दिक्षित को कौन मना कर सकता है भला? अगर ऐसा होता तो पदमश्वरी लेदने के लिए वो मेरे साथ होती वो इतनी अच्छी लड़की है, बेचारी और इतनी अच्छी है कि अभी तक कुछ बोली नहीं है वरना ये खबर इतनी चली है कि किसे दिन मुझे सामने मिल जाए तो दो चमाट बजा ही देगी मेरे कान के नीचे उन्हें लगेगा कि मैं पब्लिसिटी हासल करने के लिए ये खबरे फैला रहा हूँ बताते अपनी फिल्मिक करियर के पीक पर माधुरी ने साल 1999 में डॉक्टर श्री राम माधव नेने से शादी नचाली थी और अमारिका चली गई थी करीब 12 साल वैमारिका में रही और उनके दो बेटे हुए साल 2012 में आकरस परिवार के साथ मुंबई में शफ्ट हो गई वहीं सुरेश वाटकर ने भी साल 1988 में पद्मा वाटकर से शादी कर ले थी कपल के दो बच्चे हैं और अब दोनों काफी बड़े हो गए हैं विरो रपोर्ट इट्वर